राधे राधे, अगर आपने भी अपना ब्लाउज़ सिंपल कट कर लिया है, उसको आप बेल्ट ब्लाउज में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हमने ये देखिए ब्लाउज़ पूरा कट कर लिया, simple blouse ही है। पहले इसकी मैं लेंथ देख लूँगी देख लूँगी। तो यहाँ इसके, यहाँ से इसकी लेंथ मेरी टोटल हमारी पंद्रह है। तो ये साढ़े पंद्रह पे मार्क आया, नीचे मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है simple blouse की कटिंग करने के लिए। तो ये कट कर लिया है मैंने इसको। अब यहाँ से इसकी बेल्ट हम कट करेंगे तो बेल्ट हम देख लेंगे, इसकी बेल्ट हम चौदह इंच पे कट करेंगे क्योंकि इसकी लेंथ हमारी पंद्रह इंच की है, ठीक है। तो चौदह इंच पे मार्क किया, इस मार्क को हमने बिल्कुल सीधा कर लेना है। अब यहाँ से हमारा हुकाई की पट्टी छोड़ते ही हम यहाँ पर सवा चार पर मार्क करेंगे इस बेल्ट पर। और ऊपर से हमने जो मेन डार्ट पॉइंट होता है, ये मैंने साढ़े ग्यारह लिया है क्योंकि फोर्टी सेवन ब्रेस्ट का ब्लाउज है ये। तो ये साढ़े ग्यारह पर मार्क किया है इसको। यहाँ से मैंने सवा चार पर लिया है इसको हुकाई की पट्टी छोड़ते हुए। और नीचे जो बेल्ट पर मार्क किया था इसको मिलाते हुए हम इसको सीधा कर देंगे यहाँ से, ठीक है। सीधा करने के बाद हम, हम अब हम क्या करेंगे इसको, हमने बेल्ट ब्लाउज से एक इंच ऊपर एक निशान लगा लिया ऊपर की साइड, इसको हम कर्व देते हुए ऐसे मिला देंगे बेल्ट के लिए। अब हमने एक निशान हमने यहाँ ऊपर की साइड लगाया बेल्ट पर, ठीक है, ऊपर की साइड लगाया, यहाँ पर ऊपर की साइड लगाया बेल्ट के। अब यहाँ से हम एक इंच नीचे बेल्ट के नीचे से निशान लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है। और इस जो हमारा मेन डार्ट था इसको इससे मिला देंगे। तो इजीली आप इसको बेल्ट आपकी बन चुकी है इसमें से। तो बेल्ट को हम कट कर लेंगे, फिर मैं आपको सिलना भी बताऊंगी। तो ये देखिए हम बेल्ट कट कर लेंगे, जो बीच का जो पोर्शन है ना इसको हम कट करके निकाल देंगे यहाँ से, ताकि ये हमारा कोना जो बॉडी के पार्ट में आता है नीचे की साइड वो भी काट देंगे। ये वाला कोना एक्स्ट्रा जो है इसको कट करके यहाँ से निकाल देंगे हम। तो इसकी stitching भी बताऊंगी आपको, stitching कैसे करेंगे इसकी। ये देखिए बेल्ट हमारी कट चुकी है इसकी। अब ये मेन डार्ट पॉइंट जो हमने यहाँ से इसको साढ़े ग्यारह लिया था, मेन डार्ट पॉइंट पे इसके सवा एक सवा एक दोनों साइड हम एक मार्क लगाएंगे, क्योंकि मेन जो प्लेट हमारी फिटिंग जो आती है इसी से आती है, कप जो बनता है हमारा। तो इस मार्क को हमने यहाँ से सीधा कर लिया, सवा सवा इंच का मार्क करके, बीच का हमारा सेंटर था। और ये वाली प्लेट है, ये लाइन जो हमने लगाई थी यहाँ से ग्यारह साढ़े ग्यारह की, इसी लाइन से हमने हल्का सा ऊपर लेके इसको दो पर मार्क किया है, प्लेट दूसरी प्लेट का मार्क है ये, ठीक है। अब तीसरी प्लेट ले लेंगे यहाँ से, इसी लाइन से हल्का सा इसको दो पॉइंट ऊपर ले लेना, यहाँ हमने दो लिया, यहाँ इसको सवा दो ले लेंगे हम। इस सेंटर पॉइंट ये वाली लाइन है ना जो हमारी, इससे हमें दो पॉइंट ऊपर करके और यहाँ से सेंटर मार्क से दो, दो सवा दो ले लिया हमने यहाँ से। अब जो आर्मोल की प्लेट है इन दोनों के सेंटर में से जाती है, ठीक है, इन दोनों के प्लेट में सेंटर में जाती है। तो सवा दो आ रहा है हमारा, इसको वन पॉइंट एक डॉट और आ रहा है इसमें, तो इसको बीच में से सेंटर मार्क करते हुए ऊपर से हम इसको ढाई या दो इंच भी ले सकते हैं। ये बड़ी बॉडी मेजरमेंट का अकॉर्डिंग है, ये फोर्टी सेवन फोर्टी सिक्स का है ये ब्लाउज। तो इसको हम आर्मोल में लगा देंगे अपने प्लेट को। तो ये हमारे पूरी प्लेट हम ऐसे ही ड्रॉ कर लेनी है, ड्रॉ पूरी प्लेट कर लिया है हमने, इसको मेन फैब्रिक पे सेट कर लिया है।
सेट करने के बाद ये देखिए प्लेटें कैसे भरनी है, इसको उठाएँगे हम। तो ये हमारी मेन प्लेट जो होती है बहुत चौड़ी होती है ये प्लेट। तो इस प्लेट को डालने का आप देखिएगा हल्का सा इसको अंदर के साइड कर्व देते हुए हमने इसको सिलना है, ठीक है। तो इसकी फिटिंग आपकी बहुत अच्छी आती है। इस तरह आप, आप कर्व देकर इस प्लेट को सिलते हैं तो। बाकी की जो प्लेट होती है वो हमारी आधा इंच से, से ही होती है, आधा इंच पूरी कवर करनी होती है, मतलब कि एक पैर की आती है। और हल्का हल्का धागा सारी प्लेटों में हमने छोड़ना है, हल्का सा हाथ से इसको बराबर करते हुए जाना है और सिलते जाना है। अब देखिए बेल्ट जोड़ेंगे हम, हमारा ये ऊपर का पार्ट तैयार हो गया है। तो ये सीधे बेल्ट को हमने ऊपर की साइड रखा है इसको। अब वो ये हमारा ये लाइनिंग है इसको नीचे की साइड रखेंगे, दोनों को अच्छे से मिला लेंगे और मिलाकर हम एक पैर की सिलाई देते हुए सिलना स्टार्ट करेंगे। और ये देखिए जो प्लेट है ना हमारी, इसको अंदर की साइड हमें टर्न कर, कर देना है और वो हमारी बैक साइड में टर्न होगा, ये फेस इसका बैक साइड होगा। दोनों ये बेल्टों को अच्छे से मिलाते हुए और लास्ट तक सिल देंगे हम। सिलने के बाद जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम कट कर बाद में कर देंगे। ये हम पहले इसके लव सिलाई के लव की सिलाई लगा लेते हैं, तो इसको हम टॉप स्टिच भी बोलते हैं। ये हमारी बेल्ट पे आएगी, एक्स्ट्रा पार्ट को हमने कट कर दिया। अब देखिए इसको इनविजिबल तरीके से कैसे सिलेंगे, ये मैंने आपको बताया है, पहले वीडियो में बता चुकी हूँ। इसको हमने अंदर टर्न किया है और इन दोनों पार्टों को मिला के सिल लेना है। चाहे आप अगला अलग से पट्टी लगाना चाहते हैं तिरपाई वाली तो वो भी लगा सकते हैं, तिरपाई वाली पट्टी। तो इस तरह आप इसको सीधा करेंगे तो आपका इस, इसी तरह से आप कर सकते हैं। और ये देखिए ये मेरा पार्ट इसका आई वाला पार्ट है, तो मैंने इसको फिनिशिंग हमारी नीचे से हो चुकी है, तो इसको मैंने इसकी पट्टी जो लगाई है वो किस तरीके से लगाई है ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसको ऊपर टर्न करेंगे, मार्जिन अंदर रखेंगे और टॉप स्टिच करेंगे और एक सिलाई और लगा देंगे साइड में इसको बराबर करते हुए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें मेरे वीडियो को। तो ये देखिए पार्ट हमारे तैयार है। Thank you so.